हेलो फ्रेंड मैं आनंद प्रेश उमन स्वागत करता हूं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल ज्यान में और आज के विडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं गूगल पीपल कार्ड के बारे में यह गूगल पीपल कार्ड जो की गूगल ने अभी हाल में ही लांच किया है जिसके थुरू आप अपना एक भर्चुल बिजिटिंग कार्ड क्रियेट कर सकते हैं उस बिजिटिंग कार्ड को क्रियेट करने के बाद अगर कोई भी आपके नाम को सर्च करता है गूगल पे तो वहाँ पे आपका वो प्रोफाइल सो करने लगेगा, उस प्रोफाइल में आपकी images, आपकी basics information, अगर आप professional हो तो आपके profession की information, आपके education की information, साथी साथ अगर आप कोई business करते हो, तो आप अपने business का भी details उसमें डाल सकते हो, यह just like एक जैसे आप physical visiting card अपना create करते हो, उसी तर से आप Google पे अपना virtual visiting card create कर सकते हो, जैसा कि आप मेरे mobile के screen पे देख सकते हो, मैंने जो अपना Google virtual card बनाया है, जैसे कि मैं आनंद प्रियशुमन अगर Google पे search करता हो, तो जैसे scroll down करूँ, यहाँ पे people's के option में यहाँ पे मेरा profile सो करेगा, जैसे ही आप उस पे click करोगे, तो य visiting card के तरह मेरा सारा information यहाँ पे सो करेगा, इसी तरह का आप भी अपना एक virtual visiting card Google पे create कर सकते हो, तो चलिए आज के वीडियो में बताते हैं, कि यह कैसे create या जाएगा, तो इसके लिए आप क्या किजिए, अपने mobile में कोई भी browser open कर लिजे, उसमें आप अपने Google account से sign in कर और यहाँ Google search में type किजिए, add me to Google, जैसा ही आप इस पे type करेंगे, तो यहाँ पे आपको option आजाएगा, add yourself to Google search, यहाँ पे get started का option है, आप यहाँ पे जा करके Google people card बना सकते हैं, इसके अलाबा एक और option है, कि आप यहाँ search option में type कर सकते हैं, edit my people card, यह अगर search करेंगे, तो भी आप यहाँ से, जैसे देख सकते हैं, add yourself to Google search, और यहाँ get started के option पे यहाँ click करके आप अपना profile बना सकते हैं, इसमें जैसे ही आप get started पे click करेंगे, तो यहाँ पे आपको option आएगा, जैसे कि आप यहाँ जो भी आप अपने Google account का profile pick लगा हैं, वो by default यहाँ पे show होना start हो जाए इसके अलावा आपको यहाँ name का option आता है, location, आप जो भी location है वो लिख दिजेगा, यहाँ about का option आएगा, उसमें आप अपने बारे में, जैसे कि मैंने लिखा है hard work who like networking, vlogging and YouTube, उसी तरह से आप अपने बारे में कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं, next option है occupation का, जो भी आपका occupation ह पे आप डाल सकते हैं, जैसे कि मैंने network engineer ढाला है, next है work, यहाँ पे आप अपनी company या फिर अपना business profile जो भी है, वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं, उसके बाद है education का, उसके बाद अपना hometown डाल सकते हैं, अगर आप कोई website है आपका, तो वो यहाँ पे डाल सकते हैं, आप अप पर डाल सकते हैं जैसे कि यहां पर मैंने YouTube Facebook डाला जैसे आप social profile पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको option आजाएगा Facebook Twitter LinkedIn कोई भी profile यहां पर अपना डाल सकते हैं डालने के बाद आपको यहां पर option आएगा save का उसे पर क्लिक कर दीजेगा उसके आज सबसे last option आएगा प्रिव्यू का जैसे ही आप प्रिव्यू पर क्लिक करेंगे जो भी आपने details डाला है वह किस तरह से लोगों को show होगा उसका एक overview यहां पर आपको देखने को मिलेगा उसके बास सबसे नीचे का option है सेब का उसे पर क्लिक कर दीजे जैसे ही आप like मैं एक private window खोल लेता हूँ यहां पर यहां जैसे मैं Google open किया और यहां पर जैसे ही मैं अपना profile search करूंगा तो यहां पर देखिए थोड़ा सा scroll करने के बाद जहां people का option होगा वहां पर मेरा यह profile show होना start हो जाएगा जैसे इस प से क्लिक करेंगे तो यह देखिए मेरा गुगल का virtual visiting card सो होना शुरू हो जाएगा इस तरह से आप भी अपना virtual visiting card गूगल पर बना सकते हैं Google people card आप बना सकते हैं तो thank you friends आज के वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like and share जरूर करे साथ ही साथ